Hello everyone, welcome to my YouTube channel Signet tutoring. आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ये है ग्राफ। ग्राफ में क्या है ना, जनरली मैंने देखा है कि बहुत से लोगों को दिक्कत आती है, पता नहीं मुझे भी रीज़न तो रीज़न मुझे समझ में आया नहीं, बट आती है, बहुत लोगों को दिक्कत आती है। ठीक है, ग्राफ से डील करते हैं। हमारी क्रोनोलॉजी कुछ इस तरीके से थी, जब हम लोग मोशन हमने स्टार्ट किया, हमने मोशन के बारे में जाना, हमने रेस्ट के बारे में जाना, हमने स्केलर और वेक्टर क्वांटिटीज़ के बारे में जाना, उसके बाद हमने डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के बारे में जाना, उसके बाद स्पीड वेलोसिटी के बारे में जाना, and then we studied acceleration. ये पूरा क्रोनोलॉजी चलती पूरी, एक सीक्वेंस है। उसके बाद जब हम लोग बात करते हैं, हम ग्राफ की बात करते हैं। ठीक है, क्योंकि ग्राफ सीखने के लिए हमें कुछ कुछ टर्म्स का पता होना जरूरी है जो हम लोग अभी तक पढ़ चुके हैं और <clears throat> उसके बेस पे हम आगे का स्टडी करते हैं। जैसे कि ग्राफ है, ग्राफ में सबसे पहले हम बात करते हैं डिस्टेंस वर्सेस टाइम ग्राफ। देखो, डिस्टेंस वर्सेस टाइम ग्राफ के अंदर जो पहला केस हम लोग लेते हैं वो लेते हैं बॉडी एट रेस्ट। ये हमारा पहला केस है। When the body is at rest and we have to draw the distance time graph of that particular body. तो हम लोग किस तरीके से डील करते हैं, देखो, ये बताते समय मैं ये मान के चल रहा हूं कि आप लोगों को मैथ के अंदर ग्राफ आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, आप लोगों को पता होगा ग्राफ क्या होता है। जब हम ग्राफ बनाते हैं तो उसके चार क्वाड्रेंट होते हैं, वन, और अगर मैं ये बनाता, ठीक है, इस तरीके से बनाता तो मेरे चार क्वाड्रेंट होते हैं। आगे जगह नहीं बनाया नहीं इसको। पहला quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, लिख नहीं रहा हूँ, बता रहा हूँ। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। ये जो लेटी हुई लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन, इसको हम कहते हैं एक्स एक्सिस। क्या कहते हैं? एक्स एक्सिस। और ये जो लाइन है इसको हम कहते हैं वाई एक्सिस। ठीक है, हॉरिजॉन्टल को कहेंगे एक्स एक्सिस, जो लेटा हुआ खड़ा हुआ है उसको कहेंगे वाई एक्सिस। ठीक है, अब हमें बॉडी एट रेस्ट बनाना है। तो देखो क्या होता है कि तुम लोगों ने जब नाइन्थ क्लास के अंदर, टेंथ क्लास के अंदर ग्राफ पढ़ना स्टार्ट किया होगा तो इक्वेशंस कुछ इस तरीके से आती हैं, y equals to x, y equals to two x plus one, something something इस तरीके से। तो हम एक्स की वैल्यू डालते हैं, वाई की वैल्यू मिल जाती है। उसी तरीके से जब हम डिस्टेंस और टाइम की बात करते हैं, डिस्टेंस का मैं मान लेता हूँ डी और टाइम, इसकी बात करते हैं। ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से बता रहा है कि भैया zero second, one second, two second, three second पे बॉडी मैं मान लेता हूं। अब जनरली क्या है ना, मिसकंसेप्शन जो आप लोगों के दिमाग में आता है वो ये है कि बॉडी डिस्टेंस जो है वो ज़ीरो है। ऐसा भी हो सकता है कि बॉडी पाँच मीटर पे हो, एक सेकंड बाद भी पाँच मीटर पे हो, दो सेकंड बाद भी पाँच मीटर पे हो, तीन सेकंड बाद भी पाँच मीटर पे हो। ये पॉसिबल है। जब मैं इसका ग्राफ बनाऊंगा तो x की जगह मैं लिख देता हूं टाइम, ठीक है, y axis की जगह हम लोग लिखते हैं डिस्टेंस, डिस्टेंस, ठीक है, x axis, y axis, distance and time, ठीक है। तो जब हम लोग ग्राफ बनाते हैं तो ये हमारा वन सेकेंड हो गया, ये टू सेकेंड हो गया, ये थ्री सेकेंड हो गया, और ये हमारा डिस्टेंस है फाइव मीटर, फाइव मीटर, ठीक है। हमने ज़ीरो पे देखा तब भी वन है, फाइव है, वन पे देखा तब भी फाइव है, टू पे देखेंगे तब भी फाइव है, थ्री पे देख रहे हैं तब भी फाइव है। तो distance is always same, distance change नहीं, चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, डिस्टेंस चेंज नहीं हो रहा है, तो I can say body is at rest. मैं क्या क्या कंक्लूजन निकालूंगा इससे? मैं इससे निकाल सकता हूं वेलोसिटी। वेलोसिटी क्या होता है? अच्छा, ये हम जो ग्राफ बना रहे हैं उससे पहले एक एजम्पशन है, मैं बोल देता हूं, लिख लेना आप लोग। जब ग्राफ हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं ना, तो ग्राफ पढ़ने से पहले हम लोग एक एजम्पशन करते हैं, specially when we are dealing in ninth standard, ठीक है। तो जब हम लोग इसके साथ डील करना स्टार्ट करते हैं तो इसमें एक हम एजम्पशन रखते हैं, क्या? That the body is moving in a straight line and it is not coming back, because in that particular case when the body is moving in a straight line and it is not coming back, back, so in that particular case distance and displacement by magnitude will be same, speed and velocity by magnitude will be same. तो मैं डिस्टेंस की जगह डिस्प्लेसमेंट बोलूं या वेलोसिटी की जगह स्पीड बोलूं, कोई खास फर्क पड़ने वाला है नहीं उस चीज़ से, ठीक है। तो जब मैं इसका स्पीड या वेलोसिटी निकालूंगा, यहाँ पे डिस्टेंस ज़ीरो है, ठीक है, वो चेंज ही नहीं हो रहा टाइम के साथ, तो ये हमारा वेलोसिटी ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि जब मैं वेलोसिटी की बात करता हूँ तो वेलोसिटी का मतलब होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, या स्पीड का मतलब होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम।
ये पाँच मीटर का मतलब ये है कि हो सकता है कि मैं जब यहाँ से देख रहा हूँ, इसको इस तरीके से मान के देखो कि मैंने मान लियो कि मैं अपनी जगह से, मैं नर्सरी सर्किल पे मैंने बोला, मैंने देखा कि यार आ, कोई बंदा है, जब मैंने देखना स्टार्ट किया तो वो इंसान नर्सरी सर्किल पे ऊपर खड़ा हुआ है। मैंने पंद्रह मिनट बाद देखा तब भी वहीं खड़ा हुआ है। मैंने तीस मिनट बाद देखा, आधा घंटे बाद देखा तब भी वहीं है, पैंतालीस तब भी वहीं है, एक घंटा तब भी वहीं है। तो मैं जितना जितना टाइम आगे लेता जा रहा हूँ पर वो खड़ा वहीं पे ही है, टाइम बढ़ता जा रहा है, वो वहीं खड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये इसका मतलब हो गया। आप इस तरीके से इसका ग्राफ बना सकते हो, वेलोसिटी हमें जीरो मिल जाएगी, डिस्प्लेसमेंट जीरो है ही, ठीक है, क्योंकि वो पाँच से कहीं और नहीं जा रहा है, ठीक है। वो पाँच मीटर, दस मीटर या नर्सरी सर्किल जो भी मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, उसके अलावा वो कहीं मूव कर नहीं रहा है आगे, टाइम बढ़ता जा रहा है पर वो वहीं का वहीं बैठा हुआ है, ठीक है। सेकंड हम लेते हैं यूनिफॉर्म वेलोसिटी। यूनिफॉर्म वेलोसिटी, तो जब मैं यूनिफॉर्म वेलोसिटी की बात करता हूं तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी का मतलब ये होता है body covers equal displacement in equal time, in equal time interval. मैं चाहता तो आपको अलग से बता सकता था इसको, पर आसान पड़ेगा यार जब बताऊंगा और समझा भी दूंगा ना प्रैक्टिकली, तो थोड़ा मुझे लगता है कि आसान पड़ जाएगा यूनिफॉर्म वेलोसिटी। अच्छा, यूनिफॉर्म स्पीड भी यही चीज़ हो जाएगी। मैं यूनिफॉर्म स्पीड भी यही चीज़ हो जाएगी, क्योंकि मैंने एजम्पशन ये लिया है कि बॉडी स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है, वापस नहीं आ रही है, तो मैग्नीट्यूड सेम रहेगा। बस ये है कि डिस्प्लेसमेंट की जगह आप डिस्टेंस लिख लेंगे, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट की जगह आप डिस्टेंस लिख लेंगे। मैंने ग्राफ बनाना स्टार्ट किया, तो ग्राफ से पहले मैं देखता हूं कि भैया यूनिफॉर्म वेलोसिटी बनानी है और ग्राफ डिस्टेंस वर्सेस टाइम का बनाना, तो डिस्टेंस ये हो जाएगा, टाइम ये हो जाएगा, ठीक है, या डिस्प्लेसमेंट मान लो, टाइम मान लो। जीरो सेकंड पे कहीं भी नहीं था, वन सेकंड पे एक मीटर चला, दो सेकंड हुए तो दो मीटर चला, तीन सेकंड हुए तो तीन मीटर चला, चार सेकंड हुए तो चार मीटर चला, ठीक है।
ग्राफ बनाते हैं इसका तो किस तरीके से बनेगा? ज़ीरो है, एक है, दो है, तीन है, चार है, एक है, दो है, तीन है, चार है। ये डिस्प्लेसमेंट मान लो आप या डिस्टेंस मान लो, ये टाइम हो जाएगा, ठीक है। एक पे एक, दो पे दो, तीन पे तीन, चार पे चार, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। This will be the graph of uniform velocity in distance time, uh, in displacement time graph. <clears throat> अब देखो इसको निकालते कैसे हैं। मैं एक डॉट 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 लगाता हूं नीचे लाइन, डॉट लगाया मैंने, इसको ओ मान लेते हैं, इसको ए मान लेते हैं और इसको बी मान लेते हैं। इस ट्राइंगल को दुनिया से दूर ले जाते हैं, ठीक है। इस ट्राइंगल को दुनिया से दूर ले जाएंगे तो हमें ये ओ, ये ए, ये बी, ये लिखना होगा, ठीक है। मुझे पता है कि सर ये मुझे टाइम बता रहा है और ये डिस्प्लेसमेंट बता रहा है। भैया ये पैरेलल है ना, मतलब ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, तो जो ये होगा वो ये होगा डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो अगर मुझे वेलोसिटी निकालनी है तो क्या मैं डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम लिख सकता हूं? लिख सकता हूं। तो क्या इसका मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस है क्या? क्या इसका मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस है क्या? सर जो परपेंडिकुलर अपॉन बेस है इसको कहा जाता है दूसरी लैंग्वेज में स्लोप। स्लोप को हम टेन थीटा भी कहते हैं। फिलहाल के लिए अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है तो उसको स्किप कर दो, याद जो रखने वाली चीज है वो है सिर्फ स्लोप, ठीक है। So whenever you are given the displacement और distance time graph and you are asked speed और velocity, by considering in mind the assumption we have made in the starting of the class, तो ये केस के अंदर जब भी मैं वेलोसिटी पूछ रहा हूं आप परपेंडिकुलर अपॉन बेस लिख देंगे, बिल्कुल भी और अपना दिमाग नहीं लगाएंगे। इसको तरीका क्या है याद करने का?
ये है और ये पूछा है। जब दो चीज डिवाइड होती है, जब दो चीज डिवाइड होती है और तीसरी पूछी जाती है तो सर आप सिंपल सा परपेंडिकुलर अपॉन बेस कर देंगे, अपना दिमाग नहीं लगाएँगे। मैं उम्मीद करता हूं ये समझ में आ गया होगा आप लोगों को, ठीक है, उम्मीद करता हूं ये समझ में आ गया होगा आप लोगों को। वाह क्या राइटिंग है। <laughs> ठीक है, और नॉन यूनिफॉर्म का यार मैं ब-, मतलब एक्चुअली मैं बता देता हूँ यहाँ पे, ऐसा कुछ खास है नहीं। जब मैं लिखूंगा नॉन यूनिफॉर्म स्पीड या वेलोसिटी लिख लेते हैं, सब जगह वेलोसिटी लिखा तो वेलोसिटी लिख लेते हैं, उसके अंदर कुछ भी नहीं बनाना, ऊट पटांग चीज़ चल रही होगी, कुछ भी मान लो यार, कोई फर्क नहीं पड़ रहा उससे, ठीक है। बस ये है कि जब डेफिनेशन लिखोगे नॉन यूनिफॉर्म का, इसमें ये लिखना है body covers equal distance in unequal interval of time, या unequal distance equal interval of time, या unequal distance unequal interval of time, कुछ भी कर दो इसके अंदर, ये बनेगा, ठीक है। मिटा दो इसको। ठीक है बच्चों, अब इसके आगे हम लोग करते हैं स्पीड वर्सेस टाइम ग्राफ, या मैं लिख लेता हूं वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ, ठीक है। वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ बनाते हैं, चलो बनाते हैं भैया। तो लिंक करें, लिंक करके पढ़ें। इसको मैं लिख लेता हूं यूनिफॉर्म वेलोसिटी, ठीक है। यूनिफॉर्म वेलोसिटी पढ़ते हैं हम लोग, तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी के अंदर हम लोग क्या करते हैं, अगेन ग्राफ बनाएंगे, वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ बनेगा। तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी में ये है, टी इक्वल्स टू जीरो पे मान लेता हूँ कि टू मीटर पर सेकंड था, वन सेकंड पे मैं मान लेता हूँ टू मीटर पर सेकंड है, टू सेकंड पे मान लेता हूँ टू मीटर पर सेकंड है, थ्री सेकंड पे मान लेता हूँ टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है, ये है। तो ग्राफ कुछ इस तरीके से कहानी बयां कर रहा होगा अपनी। ज़ीरो वन टू थ्री पे स्पीड जो है वो टू है, two metre per second. Velocity versus time graph, एक सेकेंड, दो सेकेंड, तीन सेकेंड, कुछ भी ले लो, ये टू है, ये टू है, ये टू है, ठीक है, ये बनेगा। हम्म? इसी के अंदर हमने डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या बनाया था, अगर याद हो तो। डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या ये बना था? हम्म, वेलोसिटी की वैल्यू हर हर बार सेम आ रही थी इसमें। ज़ीरो सेकंड पे डिस्टेंस ज़ीरो, वन पे वन, टू पे टू, थ्री पे थ्री, तो ये हमारा ग्राफ बन गया था, ठीक है। यहाँ जब वेलोसिटी निकाल रहे थे तो हम लिख रहे थे परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। बच्चों चीज़ों को इंटरलिंक करके पढ़ना सीखना बहुत ज़रूरी है। मैं ये डॉट लगा देता हूँ यहाँ पे, ये स्ट्रेट लाइन हो जाएगी, ये स्ट्रेट लाइन हो जाएगी, ये डॉट लगा दिया, ठीक है, ये डॉट लगा दिया। वेलोसिटी मुझे पता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम है, ठीक है। मैं लिख सकता हूँ डिस्प्लेसमेंट को वेलोसिटी इनटू टाइम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो मेरा ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ के अंदर मैं इसको ओ मान लेता हूँ, इसको ए मान लेता हूँ, इसको बी मान लेता हूँ, इसको सी मान लेता हूँ। ऐसा कोई खास फर्क पड़ नहीं रहा इससे, है ना। ये चीज़ वेलोसिटी है तो क्या मैं लिख सकता हूँ डिस्प्लेसमेंट इक्वल्स टू वेलोसिटी जो है वो ए बी आ जाएगा इनटू टाइम। टाइम क्या हमारे पास ओ ए आ जाएगा। कायदे से अगर मैं देखता हूं तो ये ग्राफ जो है, कायदे से अगर मैं देखूंगा तो ये ग्राफ जो है ये क्या मुझे रेक्टेंगल या किसी भी फॉर्म में पैरेललोग्राम की याद दिलाता है? हाँ दिलाता है। तो मैं लिखूंगा ए बी जो हो जाएगा हमारा ब्रेथ इंटू ओ ए जो हो जाएगा लेंथ, और मैं लिख सकता हूँ लेंथ इंटू ब्रेथ, और मैं लिख सकता हूँ D equals to area of the graph, area of the graph. निकाले अब हमने क्या कंक्लूजन निकाला? <clears throat> सर जिस तरीके से दो चीज डिवाइड होती है, तीसरी पूछी जाती है, तो हम निकालते हैं परपेंडिकुलर अपॉन बेस। सर उसी तरीके से दो चीज मल्टीप्लाई होती है और तीसरी पूछी जाती है तो हम निकालेंगे एरिया ऑफ द ग्राफ। अपना दिमाग नहीं लगाएंगे, हम एरिया ऑफ द ग्राफ निकालेंगे। बात समझ आ गई? ठीक है, I hope ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई होगी, है ना। इसके ऊपर एक एग्जांपल करें, तुम लोगों को समझ में भी आ जाएगा। <clears throat> सोनिए जे तेरे नाल दागा मैं कमावा। देखो बच्चों, जैसे ये है मेरे पास डिस्टेंस टाइम ग्राफ है, ये ग्राफ है मेरे पास, ठीक है। ये इंटरलिंकिंग है ग्राफ की, इंटरलिंकिंग ग्राफ की। अगर मैं ये देखता हूं तो मैं ये देखता हूं कि भैया मेरे पास ये मैं मान लेता हूं कि वेलोसिटी ये मैंने मान लिया 2 सेकेंड, ये मान लिया 4 सेकेंड और ये मान लिया 6 सेकेंड, ठीक है, ये मैं मान लेता हूं। और इस दौरान मेरा कुछ इस तरीके से सीन बना होगा, 3, 4 पे गया तो 6, 6 पे गया तो 9, कुछ ये बन रहा होगा। 4 पे गया तो 6, 6 पे गया तो 9। तो अगर मैंने वेलोसिटी निकाला तो वो निकाला कितना, perpendicular, that means six by nine, ये मेरी वेलोसिटी आ गई। ओ सॉरी, उल्टा कर दिया क्या, उल्टा कर दिया, उल्टा कर दिया, उल्टा कर दिया, perpendicular upon this, so this is the velocity coming. अब इसी का एक काम करो, इसी का वेलोसिटी टाइम ग्राफ बना लेते हैं ना, इसी का वेलोसिटी टाइम ग्राफ बना देते हैं। जब मैं इसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाऊंगा, अच्छा ये तो मूव कर ही रहा है, तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी की बात करते हैं, है ना। थ्री बाय टू यहां मान लेता हूं, थ्री बाय टू मेरा वेलोसिटी है, टू सेकेंड पे कुछ रहा होगा, यूनिफॉर्म है तो छः सेकंड मान लेते हैं, डायरेक्ट ही लिखते हैं इसको सिक्स सेकंड पे, ठीक है। कुछ भी रहा होगा मतलब यूनिफॉर्म ही रहा होगा, थ्री बाई टू ही रहा होगा, ठीक है। और ये देखो, ये मैं मान लेता हूँ ओ, ये मान लेता हूँ ए, ये बी, और इसको डॉट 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 करके नीचे पटकते हैं, इसको सी मान लेते हैं, ठीक है। तो जब मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूंगा तो वो हो जाएगा वेलोसिटी इंटू टाइम। वेलोसिटी हमारे पास क्या है, three by two. Velocity into time का मतलब वही हो जाएगा, डिस्टेंस निकाल लो, डिस्प्लेसमेंट निकाल लो तो area of the graph, area of the graph क्या हो जाएगा, पर ये लेंथ सिक्स मान लेते हैं इंटू ब्रेथ, और ये आ जाएगा मेरे पास two three nine metre. Interlink हो रहा है क्या? ये देखो हो रहा है इंटरलिंक। एक ही ग्राफ को दो फॉर्म में लिखना ये होता है। देखो बेसिकली हम लोगों ने क्या किया, मैंने डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाया या डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ मान लो, मैंने यूनिफॉर्म वेलोसिटी रखी, दो पे तीन निकला, चार पे छः, छः पे नौ, तो मेरा यूनिफॉर्म वेलोसिटी जो आ गई वो three by two metre per second आ गई, three by two metre per second आ गया, ठीक है। और जब मैं इसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाऊंगा, मैंने यूनिफॉर्म वेलोसिटी निकाली, मैंने यूनिफॉर्म वेलोसिटी थ्रू आउट रख दी, टाइम टोटल कितना था मेरे पास छह सेकंड का, ठीक है। अगर मुझे ये ग्राफ दे रखा है, मैं इसी ग्राफ को वेलोसिटी टाइम ग्राफ के अंदर किस तरीके से डिपिक्ट कर सकता हूं, मैं डिस्टेंस टाइम ग्राफ को वेलोसिटी टाइम ग्राफ के अंदर किस तरह से डिपिक्ट कर सकता हूं वो मैं यहां दिखा रहा हूं। तो एरिया ऑफ द ग्राफ यानी length into breadth, length six है, ब्रेथ कितनी है three by two, nine metre, ये नाइन मीटर, ये नाइन मीटर, आया समझ में, ठीक है। तो इसे कहते हैं, ग्राफ के अंदर हम लोगों ने यूनिफॉर्म वेलोसिटी पढ़ लिया है, इसके बाद यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन पढ़ेंगे, फिर नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन पढ़ेंगे, ग्राफ खत्म हो जाएगा, ठीक है। अगली क्लास में लेंगे। आप लोग जब भी पढ़ेंगे तो कोशिश करें कि इंटरलिंक करके पढ़ें, चीज़ें थोड़ी आसान हो जाती हैं, ठीक है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, मेरे पास भी समय थोड़ा कम है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.